नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Fried chilli idli और ये इतनी मज़ेदार लगती है ना खाने में। इसे बनाना भी आसान है और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है। सबसे पहले उसके लिए हम इडली बनाएंगे तो एक बर्तन में डाल देना है दो कप सूजी, बारीक वाली डालें या मोटी वाली जो भी, और इसके अंदर एक कप दही डाल देनी है। अच्छे से मिलाकर इसके अंदर जिस कप से आपने सूजी डाली है ना, उस कप से एक कप इसके अंदर पानी डाल देना। मैंने देखिए पहले थोड़ा सा डाला, उसके बाद फिर थोड़ा डाला, तो टोटल मैंने एक कप ही इसके अंदर पानी डाला है। अच्छे से मिला लेना है और इसे ढककर पंद्रह से बीस मिनट तक रख देना है। उसके बाद देखिए मैंने इडली बनाने के लिए ये मोल्ड ले लिया है, यानी कि सांचा ले लिया है। इसको हम इस तरह से खोल लेंगे और बिल्कुल थोड़ा थोड़ा तेल लगा लेंगे। देखिए इस तरह से ब्रश की मदद से या हाथों की मदद से आप लगा सकते हैं। पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे बेकिंग सोडा आधी छोटी चम्मच, और इसी के साथ इसके ऊपर एक चम्मच मैंने पानी डाल दिया है और एक कप अब पानी और डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालकर इसे फिर से मिला लेंगे। यहाँ पर देखिए इडली का जो बैटर बना है इसमें मैंने दो कप सूजी, दो कप पानी और एक कप दही का इस्तेमाल किया है। बैटर कुछ इस तरह से होना चाहिए। गैस को ऑन करके एक बड़े से बर्तन में मैंने डाल दिया है पानी और इसे ढककर गर्म होने देंगे। ये जो इडली का स्टैंड है इसमें हम देखिए इस तरह से ये बैटर को डालते जाएंगे एक एक करके। तो इसी तरह से मैंने ये सारे में ये बैटर को डाल दिया है। अब इसे अच्छे से बंद कर लेंगे और इसे हमें स्टीम पे रखना है, यानी कि बाफ पे रखना है। पानी भी गर्म हो गया है तो इसे आपको दस से बारह मिनट के लिए स्टीम पर यानी कि बाफ पर रखना है। तो ढककर इसे पकने दे। जैसे आपको लगे कि टाइम हो गया है तो इसे फिर भी एक बार चेक कर लेना और इसे बाहर रखकर आपको ठंडा कर लेना है। गरम-गरम निकालेंगे तो आपको लग भी सकता है, कभी नहीं भी निकल सकता है, इसलिए ठंडा हो जाना। उसके बाद ही देखिए काफ़ी आसानी से ये निकल जाएगा। अब देखिए Fried chilli idli बना रहे हैं ना, तो उसके लिए मैंने तेल को गर्म करने रख दिया है। और ये जो इडली है ना, देखिए एक इडली में से हम तीन टुकड़े करेंगे। आप चाहे तो दो भी कर सकते हैं, मैंने तीन किया है। और इसके लिए जो तेल है वो अच्छा गर्म होना चाहिए। अगर भूल से भी आपने ठंडे तेल में इडली को डाल दिया ना तो अंदर तक तेल तेल हो जाएगा और खाने में अच्छी नहीं लगेगी। इसलिए अच्छे गर्म तेल में इडली को डालना, ऊपर से इस तरह से कुरकुरी हो जाए तब तक इसे फ्राई कर लेना, यानी कि तल लेना, फिर इसे निकाल लेना। फिर से एक और कढ़ाई में आपको डाल देना है एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाए तो दो प्याज इस तरह से लंबे कटे और आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, एक शिमला मिर्च, और इन सबको ना आपको तेज आंच पर ही भूनना है, पूरा नहीं पकाना, इन सबको क्रंची रखना। फिर आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, एक चम्मच विनेगर, एक चम्मच भरकर डार्क सोया सॉस और आधी चम्मच चिली सॉस।
देखिए, चिली सॉस डालने के बाद इन सबको अच्छे से मिलाना है। अब ये जो हमने इडली को फ्राई करके रखा था, यानी कि तल के रखा था, वो इडली इसके अंदर डालकर अच्छे से इसे मिक्स करना। सच बता रही हूँ, ये इतनी चटपटी, इतनी बढ़िया लगती है ना मतलब बच्चे हो या बड़े से सभी खाना पसंद करेंगे। और अगर भूल से इडली बच भी जाती है ना, तब भी आप ये बना सकते हैं, खास करके नहीं बनानी हो तो। तो इसे ट्राई करना और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना आ जाए। Thank you for watching.